Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप सभी लोगों को पता है कि डेली आपकी जो क्लास है बिल्कुल धुआंधार तरीके से चल रही है और हम लोग कवर कर रहे हैं मिक्स क्वेश्चंस, ठीक है। और आज जो है हमें पढ़ना है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हमें पढ़ना है, जिसमें हम लोग देखेंगे लोक कला पढ़ेंगे आज हम लोग, ठीक है। क्या पढ़ना है हमको? लोक कला शैली और साथ ही साथ लोक नृत्य को, ठीक है। तो सभी लोग रेडी हैं? क्लास स्टार्ट करें? हाँ, देखिए आपको टाइमिंग बता देते हैं, आप लोग टाइम में बहुत बड़े भुलक्कड़ टाइप के हो गए हैं, तो आपको याद रखना है डेली आपकी शाम को सात बजे ये क्लास होती है, तो सभी को शाम को सात बजे जरूर जुड़ना है, ठीक है। डेली क्लास होती है। और देखिए आज तो खैर शुक्रवार है, आज शुक्रवार है तो आज तो ये प्रैक्टिस सेट चल रहा है आपका मिक्स क्वेश्चंस का, और शनिवार प्लस रविवार हमने आपको बताया है ना क्या चलेगा आपका, चितेरा का नोट्स चलेगा, ठीक है। तो कल परसों जो आपका शनिवार और रविवार है इसमें हम लोग कवर करेंगे क्या, आपका चितेरा का नोट्स, ठीक है। तो चलिए फिर अपने क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं, और जिसने अभी क्लास लाइक वाइक ना किया हो तो आप कर दीजिएगा। और सभी लोगों का वेलकम है क्लास में, जो बच्चे नए हैं उनका भी वेलकम है, और जो डेली आते हैं उनका तो वेलकम है ही, ठीक है। हाँ शाबाश। चलिए सभी लोगों को good evening, good evening, Radhe Radhe, जय श्री कृष्ण। अब चलिए बिना किसी बात किए हुए अब चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। रेडी है ना सभी? शाबाश, चलिए वेरी गुड। चलिए हाँ सभी लोगों को गुड इवनिंग है। चलिए बेटा, चलिए अब क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है, हमने बता दिया आपको कि आज हमारा जो टॉपिक है क्या नाम है, लोक कला शैली एवं लोक नृत्य, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आया है, रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? अभी थोड़ा सा छोटा दिख रहा होगा, चलिए बताइए, रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़। बताइए। हाँ सभी को करना है आंसर, और थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करके करना है, ठीक है, फास्ट चलेंगे, शाबाश। आंसर की बात की जाए तो आपका जिसने जिसने ऑप्शन बी दिया है महाराष्ट्र, उसका बिल्कुल सही है। रंगोली की बात की जाए तो कहाँ की है आपकी? महाराष्ट्र की है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। बताइए।
अल्पना कहाँ की है? हम्म वेरी गुड। आंसर की बात करें तो आपने जिसने जिसने ऑप्शन डी दिया है पश्चिम बंगाल, उसका बिल्कुल सही है। अल्पना कहाँ की है? पश्चिम बंगाल की। रंगोली कहाँ की है? महाराष्ट्र की। आगे, मांडना लोक कला शैली का संबंध किस भारतीय राज्य से है? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार। छापो जल्दी से। मांडना कहाँ की है? आंसर की बात की जाए तो आपका ऑप्शन ए सही है। कहाँ की है ये? राजस्थान की है। आगे, अर्पण लोक कला शैली का संबंध जो है किस भारतीय राज्य से है? गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, बिहार। बताओ, सभी को करना है। अर्पण पूछा है, अल्पना आपकी पश्चिम बंगाल की है, लेकिन यहाँ पूछा है अर्पण। हाँ शाबाश। आंसर की बात की जाएगी तो आपका जो है ऑप्शन डी हो जाएगा राइट, बिहार की है। क्या? अर्पण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, चौक पूर्णा भारत के किस क्षेत्र की लोक कला है? स्पीड बढ़ाइए, ठीक है, एक एक लाइन के क्वेश्चन है, तुरंत आंसर देना है इसका। हम्म शाबाश। चौक पूर्णा का आंसर जिसने जिसने ऑप्शन ए बताया है उत्तर प्रदेश, उसका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पुष्पों को क्रम से लगाने की जापानी कला को क्या कहा जाता है? इकेबोता, इकेबाना, इकेफासा, बोनसाई। बताइए, पुष्पों को क्रम से लगाने की जो जापानी कला है उसको क्या कहते हैं? छापो जल्दी से बेटा, सभी को करना है। चलिए शाबाश। आंसर जिसने जिसने ऑप्शन बी दिया है ना इकेबाना, उसका बिल्कुल करेक्ट है। पुष्पों को जो क्रम से लगाने की जापानी कला होती है उसको हम क्या कहते हैं? इकेबाना कहते हैं। ठीक है, आगे, इकेबाना जो है जापानी कला है, कैसी? फूलों की व्यवस्था की, आधुनिक चित्रकला की, पादप रचना करने की, कृषि पद्धति की। बता दो, वही क्वेश्चन है, बताइए। अब देखिएगा सही से। इकेबाना जो है ये जापानी कला है, किसकी? अभी जस्ट पढ़ा है, ऑप्शन ए हो जाएगा फूलों की व्यवस्था की। ठीक है, आगे, कलमकारी लोक कला का संबंध जो है कौन से राज्य से है? बिहार, गुजरात, हरियाणा, आंध्र प्रदेश। बताइए, स्पीड बढ़ाइए, स्पीड बेटा, स्पीड, शाबाश। हाँ चलिए, आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। जिसने जिसने ऑप्शन डी दिया है आंध्र प्रदेश, उसका बिल्कुल सही है। कलमकारी कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की। बताना है फुलकारी लोक कला कहाँ प्रचलित है? गुजरात, बिहार, हरियाणा, आंध्र प्रदेश। छापो, यहाँ से सारे क्वेश्चंस निपट जाएंगे और इसके बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, इतनी गारंटी है अगर क्वेश्चन यहाँ से बनता है। बताइए क्या होगा?
फुलकारी पूछी है <clears throat> तो आंसर है इसका ऑप्शन सी, जिसने जिसने हरियाणा दिया है उसका बिल्कुल सही है। फुलकारी कहाँ की है? हरियाणा की। गरबा लोक नृत्य शैली कहाँ की है? महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, पंजाब। बताओ गरबा के बारे में, ये तो हर किसी को पता है। हाँ वेरी गुड। चलिए आंसर है ऑप्शन बी, ये कहाँ का है? गुजरात का है। शाबाश, आगे आगे आंसर दे रहे हैं, बहुत सही। बताइए तमाशा जो है किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य कला शैली है? गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, पंजाब। बताइए। हंड्रेड क्वेश्चन तक पहुंचना है, जल्दी जल्दी करते जाइए। शाबाश, आंसर पहले पहले आ रहे हैं, बहुत सही। कहाँ का है आपका? महाराष्ट्र का। उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत कौन सा है? मांग, कजरी, बोल, बोली। बताइए। शाबाश, हाँ आंसर आ गया है, याद रखना है ऑप्शन बी है कजरी। और कहाँ लगता है ये? मिर्जापुर में लगता है, ठीक है। और एक और है अपने यहाँ का उत्तर प्रदेश का कजली, बहुत कंफ्यूज करता है कजरी और कजली में। तो कजली है आपका कहाँ ये कजली है आपका महोबा का, और कजरी बोलेगा तो आपका मिर्जापुर का, ठीक है, याद रखना है। बाउल गायन जो है कहाँ का एक लोक रूप है? बताइए। बाउल, गुजरात, बंगाल, कर्नाटक, पंजाब। बताइए, छापो जल्दी से। बाउल जो है कहाँ का है? इसकी बात की जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी बंगाल, ठीक है। वैसे तो ये देखा जाए तो झारखंड तरफ का है, लेकिन यहाँ पर झारखंड ऑप्शन में नहीं है, तो याद रखना है कहाँ पर, बंगाल में हो जाएगा, ठीक है। आगे, पंडवानी किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है? बताइए। उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। बताइए पंडवानी कहाँ का है? छापो जल्दी से। हाँ, जिसने जिसने ऑप्शन बी दिया है छत्तीसगढ़, उसका बिल्कुल करेक्ट है। पंडवानी जो है कहाँ का है? छत्तीसगढ़ का। आगे, रऊफ जो है नृत्य ये कहाँ का है? गुजरात, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश। बताइए। सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम में, बहुत ज़्यादा ही अहम भूमिका निभाएंगे ये क्वेश्चंस, ठीक है। हाँ चलिए आंसर आ रहा है ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। याद रखना है रऊफ जो है जम्मू कश्मीर में किया जाता है। आगे, केली गोपाल जो है किस राज्य की लोक नृत्य शैली है? पश्चिम बंगाल, असम, मणिपुर, त्रिपुरा। केली गोपाल या फिर कहीं कहीं कली गोपाल भी दे देता है।
याद रखना है ऑप्शन बी असम, ठीक है। गोपाल अपने कैसे हैं? औसम, ठीक है, याद रखना है ट्रिक से। भांगड़ा जो है कहाँ का लोकप्रिय नृत्य है? बताओ जल्दी से। हरियाणा, चंडीगढ़, पंजाब, गुजरात। ये तो गलत नहीं करेंगे क्योंकि आप लोग डेली भांगड़ा करते हैं, है ना। हम्म, किसी की शादी हो जाए फिर तो देखो भाई भांगड़ा जिसको आता भी नहीं होगा तो ऐसे भयंकर मटकते हैं। हाँ चलिए, शाबाश, आंसर आ गया है ऑप्शन सी आपका पंजाब है, ठीक है। आगे पणिहारी लोक नृत्य जो है कहाँ का है बताइए? नागालैंड, गुजरात, कर्नाटक, केरल। बताइए पणिहारी जो है कहाँ का है? हाँ शाबाश, आंसर जिसने ऑप्शन बी दिया है ना उसका सही है, गुजरात में है, ठीक है। पणिहारी कहाँ है आपके? गुजरात में है। आगे यक्षगान जो नामक लोक नृत्य है इसका संबंध किस राज्य से है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। बताइए। यहां से हंड्रेड परसेंट आपका एक या दो नंबर यहां से हंड्रेड परसेंट मिलेगा आपको एग्जाम में, ठीक है। चलिए बताइए। वैसे आप लोगों ने सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, यहाँ से आप लोग देखिए कि आपसे कौन से क्वेश्चंस छूट चुके हैं जो आपने नहीं पढ़े हैं, उस पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। शाबाश, याद रखना है यक्षगान जो है कहाँ का है आपका? कर्नाटक का है, ठीक है। आगे बिहू जो है कहाँ का है? असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा। छापो जल्दी से, मजा आ रही है? हाँ आंसर है आपका बिहू जो है आपका असम का है। आगे घंटा मर्दाला जो है कहाँ का लोक नृत्य है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। घंटा मर्दाला बताइए। हम्म आंसर है आपका ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। घंटा मर्दाला कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। आगे चेरोकान जो है ये कहाँ का लोक नृत्य है? असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। बताइए चेरोकान। सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। हाँ चेरोकॉन जो है याद रखना है ऑप्शन डी होगा, मिजोरम का है। चेरोकॉन जो है कहाँ का है? ये मिजोरम का है। फिर बोलना है लाई हरीबा लोक नृत्य जो है किस राज्य में प्रचलित है? असम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड। बताइए क्या होगा? इसी का रिवीजन भी करवा देंगे हम, परेशान नहीं होना है, सब कुछ पढ़ते बस जाइए, ठीक है। चलिए लाई हरीबा की बात हो रही है, चलिए हाँ आंसर पे आइए, शाबाश। अरे चलिए हम्म आंसर है ऑप्शन बी मणिपुर। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं, बिहू का क्या है? असम है। घंटा मर्दाला कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। चेरोकान कहाँ का हमने पढ़ा? मिजोरम का। और लाई हरीबा कहाँ का है? आपका मणिपुर का। ठीक है, आगे आगे बोल रहा है कुमी नागा लोक नृत्य जो है कौन से राज्य में प्रचलित है? मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, असम। बताइए कुमी नागा लोक नृत्य जो है किस राज्य में प्रचलित है? कुमी नागा, तो ये तो नाम से ही स्पष्ट है, नागा आ गया बीच में तो कहाँ आएगा? नागालैंड हो आपका। ठीक है, आगे पूछा जा रहा है लंबाड़ी किस राज्य से संबंधित है? गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। बताइए क्या होगा? लंबाड़ी कौन से राज्य से संबंधित है? हम्म शाबाश। आंसर की बात करें ऑप्शन सी होगा, आंध्र प्रदेश से संबंधित है। कौन सा नृत्य? आपका लंबाड़ी। ठीक है, चलिए फिर बोल रहा है जात्रा कहाँ का लोक नृत्य है? पश्चिम बंगाल, बिहार, पंजाब, उड़ीसा। ये तो गलत नहीं करेंगे। बताइए जात्रा कहाँ का है? आंसर की बात की जाए आपका ऑप्शन ए होगा पश्चिम बंगाल का। जात्रा कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है। ठीक है, आगे चलिए, कीर्तन कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? छापो जल्दी से, कीर्तन कहाँ पर होता है आपके? <coughs> चलिए हम्म अब सही है। ठीक है, कीर्तन, हाँ ट्वेंटी सेवन को बताइए। चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। जिसने जिसने ऑप्शन सी दिया है ना पश्चिम बंगाल, उसका बिल्कुल सही है। पश्चिम बंगाल में कीर्तन होता है। जात्रा कहाँ है आपका? पश्चिम बंगाल में। लंबाड़ी कहाँ है आपका? आंध्र प्रदेश में है। और कुमी नागा कहाँ है आपका? नागालैंड में। ठीक है, यहाँ तक हो गया। आगे बताइए गिद्दा जो है ये एक नृत्य है, कहाँ का है? पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान। बताइए गिद्दा जो है कहाँ का नृत्य है? ट्वेंटी एट, देखिए ऑप्शन ए होता है पंजाब का है। ठीक है, गिद्दा। आगे चलते हैं। जट जाटन कहाँ का लोक नृत्य है? बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। बताइए क्या होगा आंसर? जट जाटन कहाँ का है?
आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, बिहार का है। ठीक है, जट जाटिन। नौटंकी कहाँ पर होती है? गुजरात, बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। ये तो गलत नहीं करेंगे, है ना? हम्म चलिए आंसर बता देते हैं। आपका फेवरेट क्वेश्चन है, ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश नौटंकी होती है। जट जाटन कहाँ? बिहार में। गिद्दा कहाँ? पंजाब में। कीर्तन कहाँ आपके? कीर्तन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। आगे, लावणी जो है कौन से राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? बताइए। गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश। बताइए क्या होगा आंसर? लावणी कहाँ का है आपका? महाराष्ट्र का है। ठीक है, आगे, मयूरभंज छऊ जो है भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? उड़ीसा, महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक। छाप दो जल्दी से बेटा। मयूरभंज की बात हो रही है तो आंसर याद रखना है, ऑप्शन ए हो जाएगा, उड़ीसा में है आपका क्या? मयूर मयूरभंज छऊ। ठीक है, आगे, बच्चा नगमा जो है ये किस राज्य के पुरुषों का लोक नृत्य है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। बताइए, जिसने ये पढ़ लिया ना, अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो आपका गलत नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। ठीक है, अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया, और हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है, हर साल पूछा गया है, जब भी एग्जाम हुआ है हमेशा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जरूर गया है और इसके बाहर नहीं मिलेगा। ठीक है, हाँ चलिए, बच्चा नगमा पूछा है थर्टी थ्री, तो आंसर है आपका ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश में। तेरह ताली लोक नृत्य कहाँ का है बता दो? केरल, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। तेरह ताली, तो याद रखना है ऑप्शन बी होगा आपका राजस्थान। तो तेरह ताली कहाँ का हो गया? राजस्थान। बच्चा नगमा कहाँ का हो गया? बच्चा नगमा कहाँ का है? क्या बताया अभी? हिमाचल प्रदेश का है। ठीक है, बच्चा चारा है, चा से हिमाचल प्रदेश। मयूरभंज कहाँ का है आपके? उड़ीसा का है। लावणी कहाँ का है? महाराष्ट्र का। ठीक है, रिवीजन भी करवा दिया। चलिए शाबाश, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। डांडिया कहाँ का है? ये तो गलत नहीं करेंगे, है ना? हम्म गुजरात, असम, झारखंड, महाराष्ट्र। बताइए। और क्लास कैसी लग रही है फटाफट लाइक करते जाइए, और चैनल अगर सब्सक्राइब ना किए हो तो फटाक से कर लीजिए। ठीक है, ये जो आपकी तिरंगा सीरीज है ना, ये बिल्कुल दमदार तरीके से चलनी है, और यहाँ वही क्वेश्चन होंगे जो सीधे आपके एग्जाम में वार करेंगे। ठीक है, और देखिएगा यहीं ना कहीं से आएंगे ही। चलिए शाबाश। तो डांडिया कहाँ का है आपका? गुजरात का है। आगे, कर्मा लोक नृत्य कहाँ का है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। अरे कहाँ गया?
हम्म बताइए कर्मा कहाँ का है? हम्म कर्मा जो है आपका छत्तीसगढ़ का है, डांडिया कहाँ का है? गुजरात का है, तेराताली कहाँ का है? राजस्थान का है, बच्चा नगमा कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश का। आगे, बैशाख बिहू कहाँ का है? असम, बिहार, उड़ीसा, झारखंड। बताइए। देखिए बिहू लग गया, कहाँ का होगा आपके? असम का। ठीक है, आगे, राजस्थान का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है? बताइए। गरबा, गिद्धा, घूमर, बिहू। ये तो गलत नहीं करेंगे, है ना? हम्म बहुत गाना भी फेमस हुआ था, कौन सा था? हाय रे घूमर घूमर <laughs> ऐसे करके। आगे, कौन सा लोक नृत्य है जो गरीबों की कथकली के नाम से फेमस है? बताइए। गरीबों की कथकली के नाम से कौन फेमस है? थर्टी नाइन करो जल्दी से। चलिए इसका बता देते हैं हम, ठीक है, कंफ्यूज मत होइए। गरीबों की जो कथकली कहते हैं ना, उसको कहते हैं हम ओट्टन तुल्लन को। किसको कहते हैं गरीबों की कथकली? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गरीबों की कथकली ओट्टन तुल्लन को, ठीक है। आगे, झारखंड का जो पाइका है, पहली बात पाइका कहाँ का है? झारखंड का है। ये है क्या? लोकगीत है, लोक नृत्य है, वाद्य यंत्र है, चित्रकला है। छापो जल्दी से क्या है। याद रखना है पाइका जो है ना, ये आ, आपका डांस है। पाइका क्या है आपका? डांस है, जो कि कहाँ किया जाता है? आपके झारखंड में किया जाता है, ठीक है। आगे, सुआ नृत्य जो है वो किस जनजाति से संबंधित है? बैगा, मुड़िया, मारिया, कोरकू। बताइए सुआ नृत्य जो है वो कौन सी जनजाति करती है? फोर्टी वन। कुल मिलाकर आपको याद रखना है तोता जो है, सुआ तोता को कहते हैं ना, तो तोता जो है वो बैग टांग के चलता है, कुल मिलाकर याद रखना है। तो बैगा जनजाति जो है वो कौन कौन सी मतलब कौन सा नृत्य करती है? तो तोता नृत्य मतलब सुआ नृत्य करती है, ठीक है। आगे, भीलों के प्रसिद्ध लोक नाटक का नाम क्या है? गवरी, स्वांग, तमाशा, रम्मत। बताइए फोर्टी टू। हम्म आंसर है आपका ऑप्शन ए गवरी। तो भीलों का जो प्रसिद्ध लोक नाटक है वो क्या कहते हैं उसको? गवरी कहते हैं, ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं। आगे है कौन सा लोक जनजातीय नृत्य जो है कर्नाटक से संबंधित है? अभी जस्ट पढ़ाया है, यक्षगान, विधि और जात्रा, झोरा। बताओ जल्दी से। फोर्टी थ्री आंसर करो बेटा, आंसर आंसर आंसर, शाबाश, वेरी गुड। चलिए आंसर बताते हैं, आपका है ऑप्शन ए यक्षगान जो है कहाँ का है आपका? कर्नाटक का क्या है? नृत्य है। आगे, आंध्र प्रदेश की गोंड जनजाति जो है, आंध्र प्रदेश की जनजाति है, वो कौन सा लोक नृत्य करती है? बताइए। गुसादी, आम्र नृत्य, मोर नृत्य, बिहू नृत्य। बताइए।
तो याद रखना है जो गोंड जनजाति है ना, कहाँ की? आंध्र प्रदेश में जो रहती है, वो करती है गुसादी नृत्य। कौन सा? गुसादी। कुल मिलाकर याद रखना है गुसादी कहाँ का है, तो आंध्र प्रदेश की जनजाति करती है। ठीक है, हाँ, आगे चलते हैं। कौन महिला प्रधान नृत्य है? कुडियाट्टम, कुरुवंची, गिद्दा, भांगड़ा। बताइए महिला प्रधान, बताइए। 45। हाँ, आंसर की बात कर लेते हैं। तो देखिए अभी आपने पढ़ा था गिद्दा जो है पंजाब का लोक नृत्य है और इसको ये जो है ना ये करती हैं महिलाएं करती हैं। गिद्दा एक और नृत्य है वो दिमाग में नहीं आ रहा है अभी, जैसे ही दिमाग में आता है मैं तुरंत आपको बताती हूँ। गिद्दा है और एक और है जो पुरुषों के द्वारा किया जाता है, वो बिल्कुल दिमाग में नहीं आ रहा है। तो महिलाएं जो करती हैं पंजाब में गिद्दा करती हैं। और आगे देखते हैं, शायद मिल जाएगा अभी यहीं पे। हम्म, इसका बताइए क्या होगा। लोक नृत्य और राज्यों के युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? बताइए। कोरकू महाराष्ट्र, थाली हिमाचल प्रदेश, झूमर हरियाणा, मुकना मणिपुर। बताइए क्या होगा, क्या होगा? 46 सुमेलित नहीं है पूछा है। तो देखिए आंसर की बात करते हैं। तो देखिए कोरकू जो है महाराष्ट्र का है, बिल्कुल सही है। थाली जो है आपका हिमाचल प्रदेश का है, बिल्कुल सही है। मुकना जो है ये मणिपुर का है, ये भी सही है। लेकिन जो झूमर है ये हरियाणा का नहीं है बिल्कुल भी, कहाँ का है आपके? राजस्थान का है। अभी जस्ट हमने ऊपर पढ़ा भी था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लोक नृत्य और राज्यों के युग्मों में से कौन सा एक सही नहीं है? झूमर हरियाणा, कजरी उत्तर प्रदेश, तमाशा महाराष्ट्र, बाउल पश्चिम बंगाल। बताइए, बहुत सिंपल से जो दिए हैं ऑप्शन, बहुत सिंपल से हैं, अभी जस्ट पढ़ाया है हमने आपको, तो याद रखना है इसमें भी वही गलती है। झूमर जो है हरियाणा का नहीं है, कहाँ का है आपके? राजस्थान का है। ठीक है, आगे तांडव नृत्य जो है किससे संबंधित है? श्रृंगार रस से, वात्सल्य रस से, वीर और रौद्र रस से। बताइए तांडव नृत्य जो है उसमें कौन सा रस होता है? हम्म, जिनकी शादी हो गई है उनसे पूछिए तांडव क्या होता है, वो परिभाषा बताएंगे। <laughs> बता दीजिए जिसकी जिसकी हो गई है। हाँ, आंसर है आपका ऑप्शन सी, वीर और रौद्र रस से। ठीक है, आगे बम्बू नृत्य जो है वो किसका है? बताइए। कुकी और नागाओं का, मुरियाओं का, गोंडों का, भूमियाओं का। बताइए बम्बू नृत्य जो है वो कौन सी जनजाति करती है? ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं बेटा, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं।
चलिए आंसर है, ये जो एक दो नंबर के आउट ऑफ सिलेबस आप लोग सोचते हैं ना कि आ जाते हैं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं होते हैं, वो होते ही आपके सिलेबस से हैं, लेकिन वो ऐसा घुमा कर दे देते हैं कि आपको लगता है कि ये आउट ऑफ है। ठीक है, हाँ, आंसर है ऑप्शन ए, कुकी और नागाओं का है ये नृत्य। ठीक है, आगे तीजन बाई जो है किस लोक नृत्य गायन से संबंधित हैं? पंडवानी, यक्षगान, चेरोकॉन, पनिहारी। बताइए। अब हम आपसे यहाँ क्वेश्चन करते हैं, फिफ्टी जो अर्धशतक लगा दिया है आप लोगों ने, यहाँ हम आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, देखते हैं घुसा दिमाग में कुछ कि नहीं घुसा, कि केवल भूसा ही भरा है। शाबाश, आंसर है आपका तीजन बाई जो है ना, ये किससे संबंधित है आपके? पंडवानी से है। अब बताओ पंडवानी कहाँ का है, यक्षगान कहाँ का है, चेरोकॉन कहाँ का है, बताइए। और यहाँ पर क्या लिखा है? पणिहारी। चौथा ऑप्शन था परिहारी, परि, अरे पणिहारी, ये कहाँ का है? छापो जल्दी से फटाफट से चारों के आंसर। पंडवानी कहाँ का है, यक्षगान कहाँ का है, चेरोकॉन और पणिहारी। छापो जल्दी से फटाफट से, जिसको पता है, जिसको क्या सभी को पता होना चाहिए, अभी पढ़ाया है जस्ट ऊपर, जिसने नहीं बताया ना तो समझ लीजिएगा, बिल्कुल से मिर्ची खिला देंगे, बहुत चॉकलेट खवा दी हमने आपको। शाबाश, चलिए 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 चलिए, वेरी गुड। तो देखिए पंडवानी जो है आपका, ये आपका छत्तीसगढ़ का है, याद रखना है, ठीक है। और यक्षगान जो है कर्नाटक का है, अपना अपना मिलान करिए, ठीक है, मिलान करिए। पंडवानी छत्तीसगढ़ का, यक्षगान कर्नाटक का है, चेरोकॉन कहाँ का है? मिजोरम का है, अभी पढ़ाया है जस्ट ऊपर, कहाँ का है? मिजोरम का है। पड़िहारी कहाँ का है? गुजरात का है। कहाँ का है? गुजरात का, ठीक है। तो इस तरह से इसका मिलान होता है, ठीक है। चलिए आगा आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ लिया कुल। अब बताना है कि कौन सा सही नहीं है। बिहू आंध्र प्रदेश, दांडिया गुजरात, भांगड़ा पंजाब, नौटंकी उत्तर प्रदेश। बताइए, गलत करेंगे ये भी नहीं करना है ना। हाँ, बिहू जो है कहाँ का है आपका? असम का है, तो ये पहला ही मिलान गलत है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे, गौर नृत्य कौन सी जनजाति करती है? बैगा, मुड़िया, दंडामी माड़िया, कोरकू। बताइए 52, गौर जो है वो कौन करता है? गौर से देखो, पेज मुड़ा हुआ है, तो गौर नृत्य कौन सा जनजाति करती है आपका? मुड़िया जनजाति करती है, याद रखना है। आगे, कौन सा भारतीय लोक नृत्य है? मणिपुरी, मोहिनीअट्टम, गबरा सॉरी गरबा, कथकली। बताइए <laughs> कौन सा भारतीय लोक नृत्य है? 53 छापो।
चलिए आंसर की बात करते हैं। ऑप्शन सी होगा गरबा। देखिए ये जो मणिपुरी दिया है, मोहिनी अट्टम दिया है और ये कथकली दिया है, ये सब जो है ना आपके शास्त्रीय नृत्य में शामिल है, ठीक है। लेकिन उसने केवल लोक नृत्य पूछा है तो आपका क्या होगा सही? ऑप्शन सी होगा गरबा। ये ना कह दीजिए कि मैम ये तो सब भारतीय हैं, सभी भारत में होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है सब शास्त्रीय नृत्य में आते हैं और ये जो है आपका लोक नृत्य में, ठीक है। आगे बताओ युद्ध संबंधी नृत्य कौन सा है? बताइए। कथकली, मेघालय का बम्बू डा-, डांस और मयूरभंज का छाऊ और पंजाब का भांगड़ा। बताइए, बताओ लड़ाई झगड़ा वाला कौन सा नृत्य है? हम्म, समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है देख के ही। बम्बू, बम्बू लिए होगा जो कोई, मतलब बम्बू का मतलब क्या होता है? बांस। जो कोई बांस लिए होगा वही लड़ाई झगड़ा कर सकता है, है ना। याद रखना है मेघालय का क्या है? बम्बू डांस, ठीक है। आगे भवाई जो है कौन से राज्य का लोक नृत्य है? बताइए। हरियाणा, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान। मजा आ रही है क्लास में? हम्म, चलिए 55 आंसर करो, आंसर। शाबाश बेटा, वेरी गुड। चलिए भवाई जो है नाम से समझ में आ रहा है, भवाई से याद रखो सवाई जय, राजा जय सिंह तो कहाँ था आपका? राजस्थान में। तो भवाई जो है कहाँ का है? राजस्थान। आगे भारत में बम्बू नृत्य कहाँ का है? बताओ। जिसने गलत किया ना तो समझ लीजिएगा, अभी जस्ट पढ़ाया है, ऊपर लिखा भी है। बताइए। नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर। 56 हम्म, ऑप्शन बी मेघालय में है, ठीक है, बम्बू नृत्य, ठीक है, युद्ध वाला। पूछा जा रहा है कर्नाटक की लोक रंगभूमि जो है वो कौन सी है? भागवत मेला, यक्षगान, भवाई, कुड़ियट्टम। बताइए, अब भी पढ़ाया है, अब भी। हम्म, मिर्ची खाना हो तभी गलत करना, ठीक है। हम्म, शाबाश, ऑप्शन बी है, ये है यक्षगान, ठीक है। आगे भारतीय लोक नृत्य कौन सा नहीं है? घूमर, कथकली, गरबा, डांडिया। बताइए क्या होगा, कौन सा लोक नृत्य नहीं है? छापो, क्या होगा राइट आंसर बेटा, बताइए मेरे छोटे छोटे से मुन्ने। <laughs> चलिए आंसर है, देखिए इसमें भी वही दिमाग लगाना है जो हमने ऊपर पढ़ाया। घूमर जो है आपका कहाँ का है? राजस्थान का है। गरबा कहाँ का है? गुजरात का है। डांडिया कहाँ का है? ये भी गुजरात का है। लेकिन जो कथकली है ना, ये आपका केरल का है। हैं तो सभी भारत के, लेकिन ये जो है आपका शास्त्रीय नृत्य में आता है, ठीक है। कथकली जो है शास्त्रीय नृत्य में आता है, लेकिन ये जो तीनों हैं आपके लोक नृत्य में आते हैं, ठीक है। आगे बताइए छिपली, छपेली कहाँ पर है? छापो। अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। बता दो छपेली कहाँ पे है?
चा, छा, जा, झा। हम्म, चा के बाद क्या आता है? छा। छा से हो गया छपेली, चा से हो गया हिमाचल प्रदेश, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित नृत्यों में से गुजरात से संबंध रखने वाला नृत्य कौन सा है? डांडिया, विदेशिया, बांस नृत्य, कुचिपुड़ी। बताओ। सिक्सटी क्या होगा? छापो। देखिए गुजरात से पूछा है, अभी पढ़ाया है, डांडिया है, ठीक है। आगे चरकुला नृत्य किससे संबंधित है? अवध, बुंदेलखंड, ब्रजभूमि, रुहेलखंड। बताओ चरकुला कहाँ का है? ये तो नहीं गलत करेंगे, है ना? गलत करेंगे इसको भी, जिसने गलत किया ना तो लाल वाली कड़ू कड़ू वाली मिर्च खिला देंगे सीधे। हाँ, आंसर है आपका ऑप्शन सी ब्रजभूमि का है चरकुला, ठीक है। आगे इसको बताना है, थोड़ा सा भद्दा है लेकिन समझ में आ रहा है। आल्हा, महोबा, रसिया, बरसाना, कजरी, मिर्जापुर, बिरहा, कन्नौज। क्या गलत है इसमें बताइए? <coughs> देखिए बिल्कुल सही पकड़ रहे हैं आप लोग, बहुत सही आंसर आ रहा है। ऑप्शन ए जो है आल्हा महोबा में गाया जाता है, बिल्कुल सही है। कजरी जो है मिर्जापुर में गाया जाता है, बिल्कुल सही है। रसिया जो है बरसाना में है, लेकिन बिरहा जो है ये कन्नौज में नहीं गाया जाता है, याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही होता है। बताइए बधाई जो है क्या है? बुंदेलखंड का लोक नृत्य है, मालवा का लोक नृत्य है, दिवाली के दूसरे दिन भोपाल में मनाए जाने वाला एक त्योहार है, बुंदेलखंड का लोक संगीत है। छापो क्या होगा? सिक्सटी थ्री पे आइए जल्दी से फटाफट से, बताओ बेटा, बताओ बताओ। वेरी गुड, याद रखना है ये जो बधाई है अपने यहाँ बुंदेलखंड में गाया जाता है, ठीक है। बुंदेलखंड का जो नृत्य है ना उसे बधाई कहते हैं। बताइए जागोई नृत्य जो है किस राज्य का नृत्य है? उड़ीसा, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, असम। बताइए क्या होगा? सिक्सटी फोर पे आइए, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ऑप्शन बी ये है मणिपुर। चलो आगे, सांझी कला जो है भारत के किस राज्य से संबंधित है? पश्चिम बंगाल, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। बताइए, सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, ये हो जाएगा। इसके बाद पढ़ाएँगे आपको शास्त्रीय संगीत के घराने और शैलियां, ठीक है। और नहीं इसके बाद कुछ और पढ़ा देंगे, कलाकार पढ़ा देंगे, ठीक है। हाँ बताइए इसका क्या होगा? ऑप्शन बी ये मणिपुर का है। और ये क्या बोल रहे थे, कौन सा क्वेश्चन करना था हमको? 65, हाँ सांझी कला है पूछी है, हाँ शाबाश। सांझी कला जो है आपके उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में भी कहाँ की है? छापो सभी लोग। आगे, जवारा नृत्य जो है, जो धन का उत्सव मनाने की एक नृत्य शैली है, इसकी उत्पत्ति किस राज्य में हुई है? बताइए जवारा नृत्य कहाँ होता है? 66, हम्म 66 बताइए। आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में। सांझी कला कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की। जागोई कहाँ का है आपका? मणिपुर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कारागम जो धार्मिक लोक नृत्य है कहाँ से संबंधित है? केरल से, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक से। बताइए। 70 कर लीजिए, फिर इसके बाद कल करवा देंगे, ठीक है। ज़्यादा ही आप लोग भड़बड़ा रहे हैं हमें लगता है। हम्म कारागम जो धार्मिक लोक नृत्य है आपका ऑप्शन बी होगा, तमिलनाडु है, ठीक है, केरल नहीं करना है, तमिलनाडु में। आगे, लोक नृत्य राहुला जो है इसका संबंध उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र से पड़ता है? राहुला नृत्य। चलिए आंसर है आपका ऑप्शन डी, ये है आपका बुंदेलखंड में पड़ता है राहुला नृत्य। गढ़वाल क्षेत्र के लोक नृत्यों में से कौन सा उस समय किया जाता है जब हाल में विवाहित लड़की प्रथम बार अपने मायके आती है? जब शादी होती है आपकी दुल्हन आएगी और जब वो आपकी दुल्हन आपसे दूर होकर आप अपने मायके जाएगी पहली बार, तो उसको क्या कहते हैं, उस लोक नृत्य को क्या कहते हैं, वो पूछा है। बताइए। 69। चलिए आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये है झुमैला कहते हैं उसको, ठीक है, झुमैला। आगे, बस्तर में डंडारी नृत्य जो है कौन से त्योहार पर आयोजित होता है? गावा, होली, नवाखानी, दिवाली। छापो जल्दी से, डंडारी नृत्य कहाँ पर होता है? छापो जल्दी से, शाबाश। याद रखना है ये जो डंडारी नृत्य है, याद रखना है, डांडी नृत्य भी बोल देते हैं, ये होली के बाद में होता है, याद रखना है, ठीक है। चलो तो फिर यहीं तक आज रखते हैं। 70 क्वेश्चन आज हमने निपटा लिए हैं, इसमें और 30 क्वेश्चन और हैं, लगभग तीस, तीस पैंतीस क्वेश्चन और हैं, तो इसको हम कल निपटा लेंगे, ठीक है। और ये बताइए क्लास कैसी लगी, मज़ा आया कि नहीं आया? देखिए सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, जो ये सोच रहे हैं कि मैम इतना नहीं पूछा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, पूछने को वो कुछ भी पूछ सकता है। और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक दो क्वेश्चन यहीं से उठा के रख दिए जाते हैं, फिर आपको लगता है कि आउट ऑफ सिलेबस आ रहा है, तो ऐसी गलती मत करिएगा। हम कह रहे हैं कि जितना हम पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ के ज़रूर जाइएगा, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन न मिले ऐसा हो ही नहीं सकता। चलिए ये बताइए, क्लास पसंद आई, क्लास पसंद आई, क्लास पसंद आई कि नहीं आई, बताइए। मज़ा आया? हम्म, ऐसे ही आना चाहिए। मिर्ची खिला खिला के पढ़ाएंगे आप लोगों को, कैसे नहीं खाएंगे आप मिर्ची? <laughs> बहुत खा लिया आप लोगों ने चॉकलेट, अब दांत में कीड़े लग रहे हैं आप लोगों के, समझ में आ रहा है हमको, इसलिए ना मिर्च अब खिलाना ज़रूरी हो गया है आप लोगों के लिए। गंदे बच्चे होते जा रहे हैं आप लोग। <laughs> चलिए, जिसने लाइक वाइक ना किया हो तो कर दीजिए भाई, अपना फ़र्ज़ अदा करिए जल्दी से फटाक से। जो भूल गए हो, भुलक्कड़ तो हैं ही आप लोग एक नंबर के, है ना, भुलक्कड़ हैं। <laughs> चलिए, हमारी बातों को थोड़ा अन्यथा मत लिया करिए, ठीक है, हम तो ऐसे ही बोलते रहते हैं, है ना। <laughs> चलिए चलिए, क्लास पसंद आ रही है सभी को, अच्छी बात है, बहुत सही। और देखिए ऐसे ही क्वेश्चंस हम काफ़ी सारे निपटा देंगे। देखिए बहुत सारे भंडार है क्वेश्चंस का ना, भंडार है। देखिए ये हैं आपके सारे क्वेश्चंस, इसके बाद ये चलेंगे और इसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें हैं आपके लिए, बहुत सारी चित्रकला और मूर्तिकला है, फिर इसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो परेशान नहीं होना है, सब कुछ कंप्लीट होगा। और आज तो मतलब खैर आज क्या है, शुक्रवार है ना, तो आज अपनी यहीं तक हो गया। कल शनिवार है तो कल शनिवार प्लस रविवार, इन दोनों दिन आपका चितेरा का नोट्स चलेगा, तो आपको उपस्थित होना है शाम को सात बजे, ठीक है। चलिए चलिए फिर इसके जस्ट बाद वाली आठ बजे वाली क्लास में मिलते हैं, ठीक है। तो सभी को आठ बजे भी जुड़ना है, इसी चैनल पर होती है, ठीक है। चलिए फिर tata bye bye, good night. Good night नहीं, अभी आठ बजे फिर से मिलना है, है ना। चलिए फिर टाटा बाय बाय, तब तक के लिए खाना पीना खा लीजिए। चलिए।